नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। मेरा नाम है आयुष रैना और आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं प्रीलिम्स के रिजल्ट के बाद नेक्स्ट स्टेप जो 14,625 लोगों की ज़िंदगी में आने वाला है वो है मेंस लिखने का अपॉर्चुनिटी। मेंस लिखने की अपॉर्चुनिटी बहुत ही ज़्यादा रेयर है। ऐसा नहीं है कि सब लोग जाके मेंस लिख सकते हैं। एक स्टेज पार करने के बाद मेंस लिखने का मौका मिलता है। इस मौके को बुनाना, इसे कंसोलिडेट करके एक अच्छे एफर्ट और अच्छे अटेम्प्ट के अंदर लेके जाना अगले 70 डेज में डिफाइन होगा। हालांकि आप कहोगे कि अभी तो 85 से ज़्यादा डेज बचे हैं तो मैं 70 डेज क्यों कह, कह रहा हूँ? वो इसलिए क्योंकि 70 दिन के अंदर अंदर ही डिसाइड हो जाएगा कि आप मेंस के लिए रेडी है या नहीं, और आखिरी का जो हफ्ता होगा वो सिर्फ और सिर्फ अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप करने के अंदर आपका जाएगा। 1056 वैकेंसीज हैं, तो ऐसा मान सकते हैं कि 2500 से 2800 लोगों को इंटरव्यू कॉल आने वाले हैं आफ्टर द मेंस एग्जामिनेशन। इस 2500 से 2800 की लिस्ट में आने के लिए कुछ बातें जो आपको ध्यान में रखनी है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हर पल इस वक्त से लेके एंड ऑफ द प्रिपरेशन तक, आपके मेंस की प्रिपरेशन तक इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं ज़्यादा टाइम इस वीडियो में आपका भी नहीं खर्च करूंगा। मेरा इस वीडियो को बनाने का पर्पस ये है कि आपको एक डिटेल्ड स्केड्यूल प्रोवाइड कर सकूं, एक डिटेल्ड स्केड्यूल प्रोवाइड कर सकूं। इस स्केड्यूल के हिसाब से अगर आप चलेंगे तो आगे आने वाले 70 डेज को आप रफली दो बार रिवीजन की आइट्रेशन करने में इस्तेमाल कर सकते हैं, और लास्ट वीक के अंदर आप मल्टीपल रिवीजन्स करोगे ऑफ ऑल द सब्जेक्ट्स। वो कैसे पॉसिबल हो पाएगा? सबसे पहले शेड्यूल की तरफ नज़र दौड़ाते हैं। शेड्यूल कुछ इस प्रकार से मैंने बनाया है कि GS1 और GS4, and please keep in mind कि मैंने ऑप्शनल के लिए आपको इस शेड्यूल में टाइम स्लॉट दिया है, जो मैं टाइम स्लॉट डिस्कस करूंगा, लेकिन ऑप्शनल को प्लान आपको अपने अपने ऑप्शनल के हिसाब से करना होगा। मैं हर एक ऑप्शनल के लिए स्पेसिफिक स्ट्रेटजी नहीं दे सकता हूं because there are so many people with different optionals. Coming back, मैं जनरल स्टडीज के कॉन्टेक्स्ट से पहले ब्लॉक 3 वीक्स का उठा रहा हूं और मैं आपको शेड्यूल भी दे दूंगा। Just remain with me till the end of this video and I will show you the schedule here as well. तो 3 वीक्स का पहला ब्लॉक होगा जिसमें आप GS1 और GS4 पढ़ेंगे। ये उन लोगों के लिए जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, जो किसी पर्टिकुलर शेड्यूल को फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, और उनकी मदद के लिए मैं बना बनाया शेड्यूल दे रहा हूं। जो स्टूडेंट्स हमारे क्रैश कोर्सेज या Test Series में एनरोल्ड हैं उनके लिए शेड्यूल फिट बन चुका है, जिस हिसाब से टेस्टिंग होगी उस हिसाब से शेड्यूल वो फॉलो करेंगे। वापस आता हूं GS1 और GS4। GS4 क्यों? Why I am saying GS4 पहले उठाओ 2 3 की जगह? क्योंकि एथिक्स आमतौर पे हम प्रीलिम से पहले कम पढ़ते हैं, या तो कुछ स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ते ही नहीं हैं और कुछ स्टूडेंट्स हैं जो बहुत कम पढ़ते हैं। इसलिए पहले जीएस के एक स्टैटिक किस्म के सब्जेक्ट के साथ जिसमें ज़्यादा डायनामिज्म और ज़्यादा करंट अफेयर्स नहीं है, उसके साथ साथ आप एथिक्स उठाओगे तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनेगा। अब पॉसिबिलिटीज दो थी। क्या पॉसिबिलिटीज थी कि अगर मैं तीन हफ्ते तक ये पढ़ रहा हूं तो मैं पहले दिन जी एस वन, दूसरे दिन एथिक्स, फिर तीसरे दिन जी एस वन, दूसरे दिन एथिक्स, ऐसे करके ऑल्टरनेट डेज की स्ट्रेटजी फॉलो कर सकता हूं। लेकिन मुझे पर्सनली ये स्ट्रेटजी अपील नहीं करती। मैं चाहता हूं मेरे दिन में थोड़ा वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स में पढ़ रहा हूं हो, आप चेंज करना चाहते हो चेंज कर सकते हो, बट मैंने जो शेड्यूल बनाया वो इस किस्म से बनाया, इस हिसाब से बनाया है, क्योंकि मेजॉरिटी स्टूडेंट्स को थोड़ा वैरायटी पसंद है पढ़ने में। सेकेंडली, इस शेड्यूल के हिसाब से पहले तीन हफ्ते के अंदर आप ये सब्जेक्ट्स कवर करोगे और डे बाय डे शेड्यूल मैंने बना दिया है इसका। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये शेड्यूल थर्ड जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन अगर आप इसको फिफ्थ जुलाई से भी स्टार्ट करना चाहते हो कर सकते हो। You can start from fifth July as well. Just keep in mind कि ये 70 डेज का है तो 70 डेज में ही कंप्लीट हो, इसको 90 डेज नहीं लग सकते क्योंकि उतना टाइम है ही नहीं। तो General Studies-I और 4 पहले तीन हफ्तों में आपने टारगेट करना है, कौन से दिन कौन सा टॉपिक पढ़ना है और कितने दिन उस पर स्पेंड करने चाहिए, ये आइडियली मैंने अपने खुद के पांच अटेम्प्ट लगाने के बाद सीख लिया, इसीलिए आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। ये बेसिस क्या है इस तरीके का शेड्यूल बनाने का, वो इसलिए क्योंकि मैंने खुद तीन बार मेंस की तैयारी की हुई है, दो बार सक्सेसफुली, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, सिलेबस के टॉपिक्स की वेटेज पूरी तरीके से एनालाइज की हुई, ताकि आप लोगों को ये सब ना करना पड़े। तो ये जो दिन दिए गए हैं पर्टिकुलर टॉपिक को, वो इसलिए दिए गए हैं because of these two parameters. तो आपके पहले तीन हफ्ते के अंदर आप इस शेड्यूल में देख सकते हो कि डिटेल्ड तरीके से ऐड की गई हैं चीजें। बीच में आपके लिए रिवीजन और बैकलॉग का टाइम भी रखा है, जिसमें आप एक दिन बैकलॉग पूरी करोगे और उसी दिन आप टेस्ट भी दोगे। अब इस शेड्यूल की खासियत यह है, ठीक है, कि पहले फर्स्ट थ्री फोर वीक्स में जो इसमें टेस्ट है वो स्पेस्ड आउट है, मतलब उसमें स्पेसिंग ज्यादा है। दस दिन बाद है एक टेस्ट, फिर अगले दस दिन बाद एक और टेस्ट, ऐसे है। एंड जैसे जैसे आप इसको फॉलो करते जाओगे टेस्ट की फ्रीक्वेंसी कम होती जाएगी, सॉरी बढ़ती जाएगी। अब ये टेस्ट आएंगे कहां से? आप किसी भी Test Series को फॉलो कर सकते हो, चाहे आप Sleepy Classes की Test Series को फॉलो कर सकते हो जिसमें आठ सेक्शनल और चार फुल लेंथ टेस्ट हैं, या आप कोई भी इंस्टीट्यूट की Test Series फॉलो कर सकते हो, नॉट अ बिग प्रॉब्लम, लेकिन मिनिमम आपको बारह टेस्ट तो लिखने ही चाहिए। एंड सजेस्टिवली सजेस्ट करूंगा कि आठ फुल लेंथ टेस्ट लिखने चाहिए इफ पॉसिबल, मतलब बारह मिनिमम है और उसके ऊपर चार एक्स्ट्रा बोल रहा हूं।
लेकिन 12 बेयर मिनिमम है, खासतौर पे उनके लिए जिन्होंने अभी मेंस के लिए स्पेसिफिकली तैयारी पहली बार कर रहे हैं, ठीक है। नाउ कोई भी टेस्ट सीरीज का शेड्यूल जो होता है आमतौर पे फ्लेक्सिबल होता है। जैसे हमारी टेस्ट सीरीज का शेड्यूल भी फ्लेक्सिबल है, आप अपने हिसाब से टेस्ट लिख सकते हो और उसको इवैल्यूएट करा सकते हो। जरूरी नहीं कि जो वो शेड्यूल दे रहा है उसी के हिसाब से आप करो। तो इस हिसाब से जो आप ये पढ़ने वाले हो उस हिसाब से टेस्ट सेलेक्ट कर करके आप उन टेस्ट को फुलफिल कर सकते हो। अब जैसे अगर आप Sleepy Classes की टेस्ट सीरीज फॉलो करते हो तो उसका तो शेड्यूल हिसाब से बना हुआ है, तो उसी शेड्यूल के हिसाब से पढ़ो और वो टेस्ट दो। लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी करते हो और if you take test from different institutions और you buy them from the market, तो आप ये स्ट्रेटेजी को अच्छे से फॉलो कर सकते हो। इसमें मैंने GS 1 और GS 4 को पहले 3 हफ्ते में खत्म करने का टारगेट रखा है। Then we will pick up GS 2 and GS 3। अभी रुक जाओ, मैं आपको डेली Time-table भी बताऊंगा कि एक दिनचर्या आपकी आइडियली क्या होनी चाहिए अगले 70 दिन तक। GS 2 और GS 3 को भी मैं 3 हफ्तों में कंप्लीट करूंगा, एक्सेप्ट इंटरनल सिक्योरिटी। तो मैंने GS 2 और GS 3 को कंबाइन करके ये आपका रोड मैप बनाया। इसमें जो प्लस साइन है, ठीक है, जहां जहां पे प्लस साइन है, प्लस साइन का मतलब है कि दूसरा सब्जेक्ट शुरू हो गया। जैसे ये डे 39 को आप गवर्नेंस के बारे में पढ़ोगे सुबह 3 घंटे और शाम के 3 घंटे में आप awareness in the field of IT, space, computer, robotics, nanotech, in topics को कवर करोगे, ठीक है। इनको कवर करने के लिए मान लीजिए आपके पास कोई भी मटेरियल नहीं है तो आप PYQ से शुरू हो जाओ और वहां से अपना कंटेंट बिल्डअप करो, ठीक है। So coming back to the point, और एक और चीज, मैंने कंटेंट uh, के बारे में और आंसर राइटिंग टैकल करने के बारे में रिसेंटली एक सेशन लिया था, जिसका लिंक मैं uh, नीचे शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में जाके देख लीजिएगा। तो अब जैसे आप पहले देखोगे, पहले पहले 4 टेस्ट जो है वो 10-10 दिन की गैप पे है। अभी एक और टेस्ट की बात करूंगा, यहाँ इस शेड्यूल में 11 टेस्ट है, एक 12वां टेस्ट भी है, ठीक है, एक 12वां टेस्ट भी है जिसकी मैं आगे बात करने वाला हूं। Test day plus revision plus backlog. अब देखो, जैसे ही हमारा इंटरनल सिक्योरिटी खत्म हुआ, इसके साथ साथ मैंने केस स्टडीज डाल दी, क्योंकि पहली राउंड ऑफ रिवीजन में या पहली पढ़ाई के अंदर एथिक्स में आप केस स्टडीज सॉल्व करने जितना आपके पास मटेरियल और कंटेंट ही नहीं होगा। तो आप पहले जब थ्योरी के बेसिक्स अंडरस्टैंडिंग करोगे, एग्जाम्पल सेटअप कर लोगे, करंट अफेयर्स पढ़ लोगे, उसके बाद आपको जानकारी होगी, वेयर विद ऑल आएगा कि केस स्टडीज कैसे टैकल करनी है। We will also have sessions on our channel जहां पे हम आपसे डिस्कस करेंगे about the ethics. Soon will be coming with live session as well. Anyways, revision day के साथ साथ मैंने केस स्टडीज कर दी। तो अब क्या है, आपके पहले 7 हफ्ते के अंदर अंदर आपकी GS 1 2 3 4 ये खत्म हो चुका है केस स्टडीज के अलावा। फिर आपकी रिवीजन साइकिल शुरू होती है डे 48 से। ये शेड्यूल में सब है, इसको बस आंख बंद करके फॉलो कर सकते हो। तो आप रिवीजन साइकिल जब स्टार्ट करोगे तो अब आप रिवाइज करने वाले हो जो आपने फर्स्ट आइटरेशन में किया था। मतलब यू रिवाइज, या कोई बैकलॉग रह गया है, या आपका कोई टॉपिक अच्छे से पिछले शेड्यूल में, इस शेड्यूल में कवर नहीं हुआ है, वो इन चार दिनों में रिवाइज करोगे और दूसरे टाइम स्लॉट में केस स्टडी सॉल्व करोगे। ठीक है, अभी मैं साथ साथ डिस्क्लेमर्स भी देने वाला हूं। अब टेस्टिंग में आप देख रहे होगे कि गैप कम होता जा रहा है। अब ये गैप चार दिन का है, फिर दो दिन का है। उसके बाद रिवीजन साइकिल के आखिरी पड़ाव में जब वीक नाइन और वीक टेन शुरू हो जाएगा, तब आप डे वन से डे ट्वेंटी वाला रिवाइज करोगे। डे वन से डे ट्वेंटी था जीएस वन और जीएस फोर, और लास्ट टेंथ वीक में आप डे ट्वेंटी वन से डे फोर्टी सेवन वाला कंटेंट रिवाइज करोगे। इसके बाद आप दो दो एफ एल टीज दोगे और आपके ग्यारह टेस्ट यहां कंप्लीट हो जाएंगे और दस सितंबर को ये प्रोग्राम्स खत्म हो जाएगा। प्रोग्राम कह रहा हूं मतलब ये Time-table, बीस को मेंस है, तो मैंने दस दिन का बफर टाइम रखा है। कल से स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट इन द सेंस आप स्टार्ट करोगे, ये तो सेल्फ स्टडी वालों के लिए ना, तो आप इस प्रोग्राम को फॉलो करोगे यदि आप सेल्फ स्टडी करते हो, एंड इससे आपके सिलेबस की कंप्लीशन का आपको डेली का पता लगता जाएगा। अब अगर आप मेंस का कोई कंपोनेंट पढ़ रहे हो और आपको लगता है कि कोई बैकलॉग रह गया है, तो मैंने उसके लिए भी इसमें बीच में डेज दिए हुए हैं, उन डेज पे वो बैकलॉग कंप्लीट कर लो। टेंशन मत लो कि बैकलॉग कंप्लीट नहीं हो पाएगा। एक, हर टेस्ट वाले दिन आप बैकलॉग कंप्लीशन पे ही काम करोगे, क्योंकि टेस्ट तो सिर्फ तीन आवर्स तक लिखोगे। ठीक है, ये नहीं कि जिस दिन टेस्ट लिखा है उस दिन और कुछ नहीं, टेस्ट लिख दिया हाथ थक गए, नहीं भाई। अभी तो मैं बात करने वाला हूं एडिशनली ट्वेल्थ टेस्ट की। ट्वेल्थ टेस्ट आप अभी लिखोगे और preferably it should be either of any static subject, history और पॉलिटी। इसका टेस्ट सेक्शनल टेस्ट आता है ना, जैसे हमारे में तो सेक्शनल टेस्ट है, आप कोई भी सेक्शनल टेस्ट दे दो, चाहे वो दस क्वेश्चंस का हो चाहे वो बीस क्वेश्चंस का हो। First test will be written by you tomorrow itself, या जिस दिन आप प्लान स्टार्ट कर रहे हो उसी दिन लिख दो और अपनी सारी गलतियां वहीं देख लो। मुझे टाइम ज़्यादा लग रहा है, मेरे पास कंटेंट की कमी है, मुझे जो है प्रिपरेशन में इशू आ रहा है, रिकॉल करने में इशू आ रहा है, वो अभी एक दिए गए टेस्ट से आपको पता लग जाएगा। उन पॉइंट्स को नोट करना और उन्हीं पॉइंट्स को टिक करते जाना जैसे जैसे आगे के टेस्ट दोगे। सेकेंडली, इस पर्टिकुलर शेड्यूल को हम टेलीग्राम ग्रुप पे डाल देंगे, टेलीग्राम ग्रुप पे जाके डाउनलोड कर लेना, अपने लिए फायदे में रहोगे। सेकेंडली, मैं डेली प्रोग्राम भी बताना चाहता हूं, डेली बेसिस पे या एक दिनचर्या आपकी क्या होनी चाहिए। अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल नहीं हैं तो आप अपने दिन को तीन टाइम स्लॉट्स में डिवाइड करोगे, time slot number sorry four time slots में डिवाइड करोगे if you are preparing full time. Now is the time जहां आप कम से कम दस घंटे दे रहे हो, if you are giving at least ten hours. So three hours will be for the first GS subject, three hours will be for the second GS subject, three hours will be for optional.
whichever optional is there. बच गया एक घंटा। इस एक घंटे में आंसर्स लिखने हैं, एक या दो डेली आंसर्स। वो एक या दो डेली आंसर हमारे डेली आंसर राइटिंग के भी हो सकते हैं, जो हम intensive daily answer writing start करने वाले हैं, जिसमें 50 दिन के अंदर आपके क्वेश्चंस जीएस 1 2 3 4 वाइज लिखने होंगे। अब आंसर लिखने के लिए ये मत सोचना कि पहले मैं सिलेबस सारा कंप्लीट कर लूंगा उसके बाद आंसर लिखूंगा। नहीं, कम नॉलेज के साथ भी आंसर लिखने की प्रैक्टिस जारी रखो। बुरा भी लिखा जा रहा है आंसर, बुरा लिखो, लेकिन ये डेली का एक या दो आंसर एक घंटा जो आप रखोगे वो टेन आवर्स आपके कंप्लीशन होगी, वही टेन आवर्स आपको आगे जाके फ्रूटफुल रिवॉर्ड्स देगा। तो अगर आपके पास, आप एक वर्किंग प्रोफेशनल नहीं हो, आपके पास कम से कम टेन आवर्स होने चाहिए। This can extend to twelve also, I will say twelve भी एक्सटेंड हो सकता है। लेकिन अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो तो अब आपको पांच से छह घंटे तो निकालने ही पड़ेंगे। Even if you are working professional, अब मेंस की तैयारी करनी है, अगर आप जॉब वॉब से रिजाइन नहीं कर सकते हो, छह घंटे देने पड़ेंगे, सुबह के तीन घंटे, शाम के तीन घंटे तो देने ही पड़ेंगे। और इसमें आप आंसर्स कब लिखोगे? आप आंसर्स रात को मत लिखना, आप आंसर सुबह लिखना। जिस टाइम स्लॉट में, जिस टाइम स्लॉट में पेपर होने वाला है, नौ से बारह और दो से पांच, मैक्सिमम आंसर राइटिंग और टेस्टिंग आपने इन टाइम स्लॉट्स में करनी है। बिकॉज आपने अपने माइंड को ट्रेन करना है कि दो बजे का लंच करने के बाद का जो टाइम पीरियड है जिसमें मुझे और आप सबको नींद आती है आमतौर पे, उसमें आपको नींद नहीं आनी चाहिए, उसमें आप मोस्ट एक्टिव होने चाहिए। ठीक है, इन चीजों का ध्यान रखते हुए आप इस शेड्यूल को आंखें बंद करके फॉलो कर सकते हो। एक और जरूरी अनाउंसमेंट जो मैं करना चाहता हूं वो ये कि हमारे सभी मेंस कोर्सेज पे टेन परसेंट डिस्काउंट है till the fifth of July. Fifth July तक टेन परसेंट डिस्काउंट है। अब इन सब चीजों में आपकी हेल्प करने के लिए हमारे पास तीन मॉड्यूल्स है। क्लियरली मैं उनके बारे में बताना चाहता हूं। Number one is previous year questions based, जो आपकी मेंस टेस्ट सीरीज है। यदि आप कंटेंट एनरिचमेंट नहीं करना चाहते हो और सिर्फ टेस्ट लिखना चाहते हो तो ये बारह टेस्ट की सेक्शनल टेस्ट सीरीज है जिसमें आठ sectional test plus four full length test आपको मिलेंगे। ये पीवाईक्यू बेस्ड इसलिए है क्योंकि इसका मतलब ये नहीं कि इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये पीवाईक्यू बेस्ड इसलिए क्योंकि जो आपके ट्रेंड्स हैं, जो आपकी थीम्स हैं, उनको होलिस्टिकली कवर किया जाएगा अलॉन्ग विद करंट अफेयर्स। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है कि आप टेस्ट लिखने के बाद फोर्टनाइटली मुझसे डिस्कस कर सकते हो अपनी परफॉर्मेंस को, कि आपकी परफॉर्मेंस मान लीजिए आपके सेवेंटी मार्क्स आ रहे हैं तो मैं आपकी आंसर शीट देखूंगा, आपके साथ डिस्कस करूंगा कि किन एरियाज में आपको इंप्रूव करना चाहिए।
मेरा कुछ समय का एक्सपीरियंस जो है वो यही कहता है कि आपके जनरल स्टडीज के मार्क्स ड्रास्टिकली इंप्रूव हो सकते हैं अगर आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें आंसर लिखते वक्त। जैसे मैंने खुद अपने मार्क्स को कम से कम एक एक जीएस सब्जेक्ट में 25 से 30 नंबर बढ़ाया था from the first time I give mains to the last time previously that I have given mains. तो वो चीज मैंने क्या इनकॉर्पोरेट की और बहुत सारे दोस्त जो मेरे क्लियर कर चुके एग्जाम उनसे मैंने क्या सीखा वो कंसोलिडेट करके आपको बताऊंगा, आपका वक्त भी जाया नहीं होगा। सेकेंडली, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर होलिस्टिकली कवर करने हैं, coverage of all the previous year questions of last 10 years, उसके लिए पीवाईक्यू कोर्स है जहां जनरल स्टडीज के सभी 1 2 3 4 के आपको प्रीवियस ईयर आंसर्स मिल जाएंगे। लेकिन आंसर सिर्फ सोल्यूशन की तरह, किताब की तरह नहीं मिलेंगे, उनको थीम्स में डिवाइड करके, उनको थीमेटिकली डिस्कस करके और फ्रेमवर्क्स प्रोवाइड करके वीडियो लेक्चर्स के थ्रू आप उन्हें देख सकते हो, जिससे आपका टाइम भी बचेगा और आप किस तरीके से पर्टिकुलर क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो वो भी समझ पाओगे। एंड लास्टली, अगर आप कंटेंट डेवलप करना चाहते हो, कंटेंट एनरिच करना चाहते हो, मेंस वाले जो टॉपिक्स हैं या मेंस वाले जो सब्जेक्ट्स हैं उनमें पकड़ बनाना चाहते हो, जैसे सोशल इश्यूज, इस बार जो शेखर सर क्लासेस ले रहे हैं सोशल इश्यूज की, Indian society and social issues, भाई साहब 100 नंबर का आता है ये, 80 से 100 नंबर का आता है और लोग इग्नोर करके चले जाते हैं कि पेपर में इंडियन सोसाइटी बाद में देखेंगे, ज्योग्राफी हिस्ट्री पढ़ लेंगे। सिमिलरली गवर्नेंस जो 120 नंबर का आता है उसका एक जगह कंटेंट मिलना मुश्किल है, कलेक्ट करने का वक्त नहीं है, हम आपकी मदद करेंगे, आपको कंटेंट भी प्रोवाइड करेंगे, कंपाइलेशंस भी प्रोवाइड करेंगे, लेकिन लेक्चर्स के थ्रू आपसे फ्रेमवर्क्स भी डिस्कस करेंगे, किस तरीके से ये जो न्यूज आती है उसको अपने आंसर्स में यूज करना है। तो ये सभी कोर्सेज आपको अवेलेबल होंगे at a 10% discount till 5 जुलाई। आप चाहते हैं तो एनरोल कर सकते हैं, अदरवाइज यूट्यूब पे हमारी मुलाकात आपसे होती रहेगी। धन्यवाद। और इस शेड्यूल को डाउनलोड करने के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उस पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं।